जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज हम लोग बफर विलयन का दूसरा भाग लाए हैं, जहां पर हम लोग जानेंगे बफर विलयन कितने प्रकार के होते हैं और कैसे बनाए जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। याद रखिएगा, हमारे बफर विलयन, तुम्हारे बफर विलयन, सबके बफर विलयन, दुनिया के बफर विलयन बेटा तीन प्रकार के होते हैं, अम्लीय बफर विलयन, क्षारीय बफर विलयन और तीसरा होता है उदासीन बफर विलयन। क्या ये आपको स्पष्ट है? अम्लीय बफर विलयन का मतलब है कि उस विलयन का पीएच का जो मान होगा बेटा, वो पीएच का मान हमेशा सात से कम होता है, लेस देन सेवन। क्या ये आपको स्पष्ट है? लेकिन अगर आपके विलयन का पीएच का मान किसी भी हाल में सात से ज्यादा होता है तो वह क्षारीय बफर विलयन कहलाएगा। लेकिन अगर आपके बफर विलयन का मान सात रहता है, ना सात से कम होता है और ना सात से ज्यादा होता है, ये बफर विलयन उदासीन होगा। अगला लेते हैं बफर विलयनों का निर्माण। सर कैसे बनाते हैं हमारे तुम्हारे अम्लीय, क्षारीय, उदासीन बफर विलयन? तो आइए जानेंगे हम। पहला है बच्चों दुर्बल अम्ल तथा इसके प्रबल क्षार के साथ बने लवण द्वारा। तो ध्यान रखना है कि अम्लीय बफर विलयन जो होता है वह मिश्रण होता है, वह हम बनाते हैं दुर्बल अम्ल और इस दुर्बल अम्ल के प्रबल क्षार के साथ बने लवण को जल में घोल के। सर समझ में ना आया मेरे, मुझे पता था मेरे बच्चे मासूम हैं, समझ ना पाएंगे, तो चिंता मत कीजिए, आइए मेरे साथ। पहले आप समझ लीजिए कि जो हमने ऊपर परिभाषा पढ़ी आपके लिए, उसका मतलब क्या है। तो यहाँ पे दुर्बल एसिटिक अम्ल ने प्रबल NaOH क्षार के साथ क्रिया करके CH3CONA लवण दिया। क्या ये आपको स्पष्ट है? तो यह लवण और ये दुर्बल अम्ल, तो यह दुर्बल अम्ल और यह लवण, इन दोनों को मिला दीजिए तो आपको मिल जाएगा अम्लीय बफर विलयन। यही तो मैंने यहाँ पे लिखा है। देखिए मैंने क्या लिखा है, दुर्बल अम्ल एसिटिक एसिड तथा इसके प्रबल क्षार के साथ क्रिया करके बने हुए लवण के साथ। तो यह जो मिश्रण आप जब जल में घोलेंगे तो आपको प्राप्त हो जाएगा आपका अम्लीय बफर विलयन। सर और भी उदाहरण है, वो भी देख लीजिए। HCN अम्ल और इस दुर्बल अम्ल के लवण NaCN, clear है? इन दोनों को आप मिक्स कीजिए तो आपको मिलेगा अम्लीय बफर विलयन। H3BO3 ये हमारा बोरिक एसिड है और ये हमारा आप जानते हैं बोरेक्स, तो ये इसका बोरिक एसिड का लवण है जिसको बोरेक्स बोलते हैं। इन दोनों को मिला दीजिए तो भी मिल जाएगा आपको अम्लीय बफर विलयन। थैलिक अम्ल और उसके सोडियम थैलेट लवण, इन दोनों को मिश्रित कीजिए तो भी आपको मिल जाएगा अम्लीय बफर विलयन। तो बच्चों एक तो एग्जाम में यही क्वेश्चन आता है कि बताओ इनमें से कौन सा अम्लीय बफर विलयन का एग्जाम्पल होगा। तो ये जोड़ा अम्लीय बफर का उदाहरण है, ये वाला जोड़ा, ये वाला जोड़ा और ये वाला जोड़ा। समझ में आया थोड़ा? तो ध्यान रखिएगा, अम्लीय बफर विलयन दो चीजों को मिला के बनता है। अगर अम्लीय की बात करेंगे तो वहां पे जो अम्ल होगा वो दुर्बल होगा और इस दुर्बल अम्ल का जो लवण होगा वह प्रबल क्षार के साथ क्रिया करके बनेगा। और ये उदाहरण याद कर लीजिए, तो मतलब आपका क्वेश्चन तैयार हो गया बच्चों, क्लियर है। अब बात करेंगे हम लोग अगले बफर विलयन के बनाने के बारे में। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, दुर्बल क्षार व इसके प्रबल अम्ल के साथ बने लवण द्वारा। यहां भी आपको दो चीजें जल में घोलनी है और बनाना है विलयन। तो बनाएंगे हम जब हम लोग घोलेंगे दुर्बल क्षार और इस क्षार के प्रबल अम्ल से बने लवण द्वारा। सर स्पष्ट नहीं हुआ, तो देखिए बच्चों, जब भी आप ऐसा विलयन बनाएंगे तो वह क्षारीय बफर विलयन कहलाता है। यहाँ पे हमने उदाहरण लिया हुआ है अमोनियम हाइड्रोक्साइड और NH4Cl लवण का मिश्रण। अगर इस मिश्रण को आप जल में घोल देंगे तो जो विलयन आपको प्राप्त होगा उसकी प्रकृति क्षारीय होगी और वह कहलाएगा क्षारीय बफर विलयन। अब ये स्पष्ट नहीं हुआ है तो मैं समझाता हूं आपको। NH4OH ammonium hydroxide दुर्बल क्षार होता है। अब इस दुर्बल क्षार की हमने क्रिया कराई प्रबल अम्ल HCl के साथ, जिससे उदासीनीकरण क्रिया हुई और बन गया अमोनियम क्लोराइड NH4Cl लवण और जल। स्पष्ट है आपको? तो बच्चों ये वाला दुर्बल क्षार और इस दुर्बल क्षार के प्रबल अम्ल की क्रिया से बने लवण, यानी कि लवण और दुर्बल क्षार को अगर आप मिलाएंगे तब मिलेगा आपको क्षारीय बफर विलयन। क्या ये आपको स्पष्ट है? ध्यान रखिएगा, क्षारीय बफर विलयन में जो आपका क्षार होगा वह दुर्बल या वीक होगा और यहाँ पे जो लवण होगा वह इस दुर्बल क्षार और प्रबल अम्ल की क्रिया से बना हुआ होगा। ये उदाहरण से आपको स्पष्ट हुआ होगा। अब कुछ और उदाहरण भी हैं जो एग्जाम में आते हैं, उनको भी जानेंगे हम। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और MgCl2 का मिश्रण, ये वाला, ये पूरा बनाएगा क्षारीय बफर। और बच्चों कैल्शियम हाइड्रोक्साइड दुर्बल क्षार और इसके लवण कैल्शियम क्लोराइड का मिश्रण अगर आप जल में घोलेंगे तो भी मिल जाएगा आपको क्षारीय बफर विलयन। तो स्पष्ट हुआ। एक क्वेश्चन ये बनता है कि इनमें से कौन सा युग्म, कौन सा जोड़ा क्षारीय बफर को प्रदर्शित करता है। अब लेते हैं बच्चों तीसरा, दुर्बल अम्ल व दुर्बल क्षार से बने एकल लवण द्वारा। अगर हम लोग लवण को, एकल लवण को घोलते हैं तो कैसा बफर विलयन मिलेगा? अब थोड़ा सोचिए, अम्लीय बफर भी हो गया, क्षारीय भी हो गया, तो कौन सा बचा है? उदासीन। बिल्कुल सही, तो उदासीन बफर विलयन की बात कर रहे हैं हम। तो बच्चों अगर आप दुर्बल अम्ल व दुर्बल क्षार से बने हुए एकल लवण को जल में घोल देते हैं तो जो विलयन आपको प्राप्त होगा उसकी प्रकृति उदासीन होगी। उदाहरण के रूप में यहाँ पे अमोनियम एसीटेट और अमोनियम कार्बोनेट और भी हैं, लेकिन ये दो मुख्य उदाहरण हैं जो हमारे उदासीन बफर विलयन को प्रदर्शित करते हैं।
क्या ये आपको स्पष्ट है? बच्चों, आज हमने जाना बफर विलयन तीन प्रकार के होते हैं, अम्लीय, क्षारीय और उदासीन। और ये भी जाना कि अम्लीय, क्षारीय, उदासीन बफर विलयनों को कैसे बनाया जाता है और इनके कौन-कौन से उदाहरण हैं।